श्रीलंका के खिलाफ पहले वनडे में टीम इंडिया को जीत के लिए आखिरी 16 गेंदों में सिर्फ़ पाँच रन चाहिए थे और क्रीज पर मौजूद शिवम दुबे और नॉन स्ट्राइक पर मोहम्मद सिराज मौजूद थे। भारत के हाथ में दो विकेट मौजूद थे। स्ट्राइक पर मौजूद शिवम दुबे ने चौका लगा दिया और अब 15 गेंदों में सिर्फ़ एक रन ही टीम के पास बचे थे। वहीं शिवम दुबे का चौका देखने के बाद gautam gambhir खुशी से उछल पड़े, लेकिन चौका लगाने वाले शिवम दुबे अगली ही गेंद पर आउट हो गए और बैटिंग के लिए आए क्रीज पर Arshdeep Singh. अब भारत को जीत के लिए 14 गेंदों में सिर्फ़ एक रन चाहिए थे। टीम के पास सिर्फ़ एक विकेट बाकी रह गया था। क्रीज पर मौजूद अर्शदीप ने सिंगल लेने के बजाय तेज़ी से क्रॉस बैट चलाया और वो एलबीडब्ल्यू आउट हो गए। इस वजह से पहला one day match team India का टाई रहा। हालाँकि भारत के पास मैच जीतने का पूरा मौका था, लेकिन अर्शदीप के गलत शॉट से टीम इंडिया जीत नहीं पाया। अर्शदीप के आउट होते ही खुशी से उछलने वाले gautam gambhir के चेहरे पर अचानक से उदासी छा गई। अर्शदीप को अपनी शॉट गलत सेलेक्ट करने के कारण सोशल मीडिया पर आलोचना का सामना करना पड़ा और पूर्व भारतीय क्रिकेटर ने उनकी खराब गेम अवेयरनेस के लेकर आलोचना भी की। आप पिछले बल्लेबाजों से रन की उम्मीद नहीं कर सकते, लेकिन खेल के प्रति थोड़ी जागरूकता किसी भी क्रिकेटर के लिए जरूरी होती है। अर्शदीप द्वारा लगाए गए उस शॉट से कोच gautam gambhir प्रभावित नहीं हुए होंगे। गणेश ने श्रीलंका के गेंदबाजों की जमकर प्रशंसा की, जिन्होंने टीम को गेम में वापसी कराई। वहीं दूसरी ओर टीम इंडिया के कप्तान Rohit Sharma ने मैच के बाद कहा, स्कोर हासिल किया जा सकता था, लेकिन इसके लिए आपको अच्छी बल्लेबाजी करनी होगी। हमने टुकड़ों में अच्छी बल्लेबाजी की, लेकिन लय नहीं बना पाए। हमने अच्छी शुरुआत की, लेकिन हमें पता था कि स्पिन आने पर खेल बदल जाएगा। हमने कुछ विकेट गंवा दिए और हम पीछे रह गए। इस वीडियो पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और ऐसे ही sports से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहें sportsnext. चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।